को देखें दोस्तों आप सभी को पता है कि हम अपने ट्वाईंग रूम का करने वाले हैं मेक ओर सो यहां का हमने वाल पिपर निकाल दिया है जो वीडियो पार्ट वन में Aap में अपने से शेयर किया हुआ है और आज हम अपने करने वाले हैं होम डेकोर आइटम्स जिसको हमने अपने ट्वाइरूम के लिए बनाया है जो बहुत ही ज़ादा खुबसूरत और यूनीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दिखें ये पुराना हमारा DIY वास है इसको हम कुछ नए तरीके से अब फिर बनाएंगे यहाँ पे हमने लिया है चॉक पाउडर थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और ठिक पेस्ट बना लिए क्योंकि जो वास का बेस है उसको हमें स्मूथ करना है आइरें शीट की हेल्प से इस पेस्ट को पूरे में फिल कर देंगे जब पेस्ट लगाएं तो लेयर थीन होनी चाहिए अधरवाइस फिर पेंट करने के बाद यह निकल सकता है तो देखे हमने पूरे में कवर कर दिया है और रख दिया है 24 आर्ट के लिए और यह अच्छी तरह से ड्राइ हो चुका है अब हम इस पे करने वाले हैं सैंडिंग सैंडिंग हम इस ले कर रहे हैं क्योंकि जो भी इसकी रफ सरफेस है वो स्मूध हो जाए sanding करने के बाद इसे अच्छी तरह से clean कर लेंगे दिन करेंगे primer और रख दिने से dry होने के लिए दोनों वास अच्छी तरह से dry हो चुके हैं अब हम इस पे लगाने जा रहे हैं ये pebbles जो हमारे पास waste पड़ा हुआ था अब इस pebbles को लगाने के लिए हमने इस पे लगाया है fabric all ये अच्छी तरह से stick हो जाता है निकलेगा भी नहीं जस्ट जो मन में design idea आया उस तरह से हमने इस पे create कर दिया जब ये अच्छी तरह से dry हो गया तो हमने इस पे black spray paint कर दिया जो है deco paint इसे finishing बहुत ही अच्छी आती है और dry होने के बाद अब हमने यहाँ पे लिया है oil paint जो है golden shade में जहाँ जहाँ stone हमने लगाए है उतने ही part में हमें इसे paint करना है और दिखें ये अच्छी तरह से dry हो चुका है हाँ try होने में काफी time लग जाता है लेकिन result आपके सामने है जो की बहुत ही जादा खुबसूरत unique लग रहा है अब आप लोगों कैसा लग रहा है comment करके ज़रूर बताइएगा बाकी तो drawing room में जब हम इसे decor करके रखेंगे तब तो इसमें जान ही आ जाएगी और चली अब आप लोगों से share करते हैं दूसरा DIY जिसके लिए हमने लिया है ये cardboard का box इसमें आया था हमारा floor lamp जिसको हमने assemble करके रख दिया है अब क्या है कि इस type के जब box आते हैं तो हम उसे fake नहीं पाते हैं मेरे मन में ना दसियों idea आने लगते हैं और फिर हम इसे fake नहीं होगा अब हमें इसके लिए चाहिए ये बक्रम cloth जो मार्किन में बहुत ही easily compressor में मिल जाता है I think 5-10 रुपए मीटर में ये मिलता है जिसको हमने 2 मीटर में buy किया था और इस तरह से हमने देखे कट कर लिया है एक इंच चारो साइट से बढ़ाते हुए अब हम इसको cardboard में चा रहे है texture painting सबसे पहले तो हम इसके चारो साइट लगा देंगे masking tape इस tape को हमने इसलिए लगाया है ताकि painting में perfect finishing आये और एक border भी बन जाये तो देखे दोनो canvas board बनके ready है masking tape हमने लगा दिया है थोड़ा सा कम पड़ गया था तो cello tape हमने इस वाले में लगा दिया अगर आपके तरह से इसे mix कर लिया अब हम इस canvas board में बनाएंगे इसी wall putty से ही texture painting थोड़ा सा लिया है जस्ट अपने हातों की help से पूवे में equally spread कर रहे हैं spread करने के बाद यहाँ पे iron sheet की help से इसे smooth कर रहे हैं कहीं पे भी मोटा पतला नहीं होना चाहिए नहीं तो texture अच्छा नहीं बन किया आएगा अब हम यहाँ अपनी finger की help से design create कर रहे हैं आपके मन में जो भी idea आ रहा हो उस तरह से इस पे texture बना सकते हैं make sure बस उसका texture थोड़ा उबरा हुआ होना चाहिए इसकी जगा आप spoon की भी help ले सकते हैं आप देखे design create करने के बाद masking tape को हमने निकाल दिया और रख दिया उसे dry होने के लिए दूसरी design के लिए हमने उस same उसी process को repeat किया है थोड़ा सा लेने के बाद पूरे में equally spread कर लिया है ये painting market में बहुत expensive मिलती है लेकिन अगर आप घर पे try करना चाहिए तो बहुत ही simple है इसे बनाना आप देख सकते हैं जिस तरह से हम बना रहे हैं चलिए स्मूथ करने के बाद यहां पे हमने लिया है कॉम जो बहुत ही इसली सभी के घर में मिल जाता है simple बोखो वाली design यहां पे हमने create किया है इस कॉम की help से जो मोटा वाला कॉम आता है उसी कॉम को ही हमने लिया है चलिए इसकी भी design बन चुकी है तेप को हम निकालने के बाद यह दोनों canvas painting को रख देते हैं dry होने के लिए और जब यह dry हो जाएगा तब हम आगे का process complete करेंगे अच्छी तरह से सूख जाने के बाद यहां पे हम कर रहे हैं white paint अब हम इस canvas painting को और भी जादा attractive बनाने के लिए यहां पे हमने लगाया है glue और यह है golden leaves इसको हमने online बाई किया था link हम description box में दे देने हैं अगर आप चाहें तो ले सकते हैं अच्छा यह जो golden leaves होती है इसको लगाने से painting बहुत ही खुबसुरत लगने लगती है लेकिन एक drawback है कि इसे लगाना बहुत ही tough काम होता है क्योंकि इसकी जो layer होती है बहुत ही जादा thin होती है लगाने के बाद आप देख सकते हैं brush की help से हम इसे stick करते जा रहे हैं random इस bow design पे जहां-जहां हमें लगाना है वहां-वहां हमने इसे stick कर दिया है अब थोड़ा इसे और भी attractive बनाने के लिए हमने आपे लिया है golden shade इससे हम पूरी design में थोड़ा सा light shade दे देंगे और उसके बाद फिर हम light green shade देंगे जिसे कि ये जो बहुत design है अच्छी लगे चलिए golden and green से हमने shade दे दिया है अब हम यहाँ इसके border को green से paint कर रहे हैं यह दूसरी painting को भी हम paint कर लेते हैं सबसे पहले हम लगाएंगे इसपे golden leaves पूरे में leaves लगाने के बाद brush के help से बची हुई leaves को हम यहाँ पे clean कर रहे हैं अब जैसे पहले वाली painting में हमने दो shade use किया था उसी तरह से हम इसपे भी use करेंगे green and golden shade क्योंकि दोनों हमारी जो texture painting हैं उसको match करते हुए हम एक जगह लगाएंगे अब चलिए दिखाते हैं दोनों texture painting complete होने के बाद किस तरह से लग रही है लग रही है ना गोपसूरत तो दिखा कितना simple तरीके से हमने घर पे texture painting create किया और साथ ही साथ हमने canvas board भी बनाना सिखाया तो अगर अच्छा लगे तो आप लोग भी ज़रू ट्राई कीजेगा चलिए अब हम आप लोगों से share करने जा रहे हैं अपना तीसरा DIY जिसके लिए हमने लिया है यह iron का circle जिसको हमने building shop से बनवाया था अगर आप iron का circle नहीं लेना चाहते हैं तो cardboard से भी इस तरह circle बना सकते हैं और यहाँ पे हम white से paint कर रहे हैं पेंट करते टाइम छुटकू देख रहे थे तो भाई इनका भी मन कर रहा था हमने का चलो भाई इनसे भी करवा लेते हैं पूरे circle को हमने white से paint कर लिया है अच्छी तरह से dry हो चुका है अब हमने यहाँ पे लिया है यह satin की white ribbon और इसकी help से हम पूरे circle को cover कर देंगे बीच बीच में हमने hot glue gun की help से स्टिक किया है क्योंकि satin का ribbon काफी smooth और silky होता है और जिसकी वज़ा से यह loose होकर के खुल सकता है finishing खराब हो जाएगी तो इसलिए हमने इसको glue gun की help से fix कर दिया एक्चली इसका DIY हम काफी time से सोच रहे थे करेंगे करेंगे लेकिन क्या है कि बहुत जादा इसमें time taken था इसलिए हमने सोचा था कि जब हम drawing room का makeover करेंगे तभी इसको बनाएंगे सो यह हमारा सबसे फेवरेट DIY होने वाला है hope so आप लोगों भी अच्छा लगे तो देखिए सरकल में पूरा ribbon हमने रैप कर लिया है अब हमने यहां पे लिया है क्रैशिया का बना हुआ यह table clothes जिसको हमने online बाई किया था यहां पे हम यह जो flowers बना हुआ है उसको फैब्रिक paint से shade दे रहे हैं blue, green, yellow, red dry होने के बाद अब हम इस circle में इसको fix करने जा रहे हैं तो यह जो उपर से round round design बना हुआ है उसी को ही हम पहले 4 side thread से लगा लेंगे और फिर उसके बाद हम जितने भी design दिये हुए हैं उसमें एक ही करके thread को knot लगाते जाएंगे ताकि यह अच्छी तरह से fix हो जाए तो दिखें सरकल में हमने stable cloth को इस तरह से लगा लिया है अब हम इसको hang करने जा रहे हैं यह laces है जो हमारे पास पुरानी पड़ी हुई थी आपके पास जो भी पड़ी हो laces उसका use कर सकते हैं अब हम यहां सारी laces को 2 meter की length में कट कर रहे हैं ताकि easily हम इसे लगा सकें चलिए अब इसे दिखाते हैं कि किस तरह से हमने इस iron circle में fix किया है जस्ट इसको हमने double किया है और double करने के बाद उपर से लाते हुए नीचे से ribbon को निकाल लिया है इसी तरह से हमने पूरे में लगा दिया है सो जितनी भी satin की lace थी उसको हमने लगा दिया है अब यह pom pom lace थी तो इसको भी हम लगाने जा रहे हैं इसी के साथ साथ यह जो glitter वाली lace होती है जिसे हम गूटा पट्टी lace कहते हैं इसको भी हम बीच बीच में लगा दिये हैं और यह जो बचा एक फर वाला उन रखा हुआ था तो इसको भी हमने इसमें लगा दिया पूरा लगने के बाद आप देख सकते हैं क्या गजब का यह home decor hanging piece बनके ready है अक्चली यह हमने बनाया है 5 feet का dream catcher अब आप लोग को कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएगा और चलिए share करते हैं चौथ हर DIY यह हमने अपने washroom के लिए coats बनाया था इसमें से हमने कागस को निकाल दिया है white paint कर रहे हैं paint dry होने के बाद हम इसके middle में एक line draw कर रहे हैं और इसके उपर वाले portion में हम paint कर रहे हैं blue और नीचे वाले portion में golden shade से paint कर रहे हैं अच्छी तरह से dry होने के बाद हम इसके उपर permanent marker से लिख रहे हैं welcome to our home पूरा लिखने के बाद welcome को हम यहां golden shade से highlight कर दिये हैं अब उपर वाले portion में जितने भी artificial leaves and flowers है उसको hot glue gun की help से हमने stick कर दिया है और यह देखिए कितना खुपसूरत यह decor piece बनके ready है जिसको हम लगाएंगे अपने बताएंगे आप लोगों से paint room decor में चलिए अब आप लोगों से share करते हैं अपना last DIY जो की है यह wall clock actually इस wall clock की design शाही अंदाज में बनी हुई है लेकिन क्या है कि इसके middle में जो यह white paper लगा हुआ है इससे इसका look अच्छा नहीं आ रहा है इसलिए simple हमने इसको खोल के paper को हटा दिया है अब क्या है कि इसका जो base है वो black है और black इसके needle है तो इसलिए इसके needle को just हमने golden shade से paint कर दिया है ताकि नजर आए तो बहुत ही simple तरीके से हमने इसका DIY किया है जो हमें बहुत ही जादा अब अच्छा लग रहा है तो यह था आज का हमारा DIY drawing room makeover part 2 वीडियो कैसा लगा आप सभी को जरूर बताएगा चैनल पे कोई नया आया हो तो सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजेगा चलिए फिर मिलेंगे बहुत जल्द drawing room makeover के साथ सब तक के लिए आप सब भी अपना खयार लगए बाई